असलालेकुम हेस्ट देश्टूइंस आज आपसे इन्शाइलला ये अलिगर्व का तू थाउजन नाइन्टीन का इलेवन साइंस का एंट्रेंस पेपर था डिप्लोमा 11 साइंस के लिए वो पेपर डिसकस करेंगे इसमें 100 कोस्टेंस होते हैं 30 कोस्टेंस मैच्स के होते हैं 20 ेश्ट करीव 70 स्टांग के होते हैं 1050 चोस्टेंस जो होते हैं वो आपके साइन्स को के होत staff वसें यह मलब पास कुछ हभी तो जैसे कुशन यह कुशन मंबर वन यह थोड़ा सा अलग लिबी धल का था कुशन मैं сेलों का था त्रत्र नाइन टैंबो सेलेग है दिन कुशन को इनके लोग यह थोड़ा सा अलग सा यह विल कज़सीफर्य content जो है तोड़ा सा अलग थे और दे नंबर ओफ पॉसिबल आइसो सेलस ट्राइंगल यह मैं पर से लग था और यह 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 मैं पर से कुश्चन था 24 टिग्नोमेट्री में जहां पर थीटा जो है वह थीटा जो है मैं पर स 90 से 180 के बीच में होता है इसको डिसकस करेंगे यह था यह जिससे कहना चाहिए डैविशन की हम बात करते हैं उस पर बेस्ट कुश्चन था तो यह मैं पस्कुश्चन थे तो अगर आप काउंट करेंगे जो कुश्चन थोड़ा साथ महीं करता रहूंगा जो कुश्चन लगेगा यह थोड़ा सा एक्स्रा था वो हम आगे बढ़ जाएंगे जिसमें एक कुश्चन और भी था जो परसेंटेज बेज़ था यह वाला कुश्चन कुश्चन नमबर 29 ठीक है सैट्स पे बेज़ तो यह 29 तो यह भी कुश्चन सोड़ा था तो आठ कुश्चन होगा थर्टी तो 22 कुश्चन्स तो मैं हमेशा यह सज़ेस्ट करता हूं कि जो भी आपको फरस्टर टैम में हो सकता है पहले उसे करिए जिसमें सोचना पढ़ रहा है से बाद में करिए तो खैर यहां से हम कुश्चन स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास जो है यह कुश्चन है यह वाला कुश्चन है आपके पास कुश्चन नमबर 1 यह देखिए यह आ आपके पास question है यह आपके पास question है it is dark you have 10 gray socks and 10 blue socks you want to put into pairs all socks are exactly same except for their color how many minimum socks would you need to take with you to ensure that at least at you had at least appear आपके पास क्या है आपके पास socks है in gray and । नीचे आपके पास ten gray socks hai यह आपके पास 10 gray socks है और 10 आपके पास blue socks है यह आपके पास ठीक है शर टेन ग्रेर सॉक्स कुश्चन देखें आपके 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 पास एक पेर तो सेम कलर का हो जाए ठीक है वो आपके पास सीम तो मैंने आप से कहा कि आपके पास टैन ग्रें अपके आपके पास और टैन बुलु आप मीणिम्मी मुल्हा सेम को Defender TV आपके प्रेंव वो और एक बिलू आया अब अगर आप एक और Song ले लेते हैं कि के आप के पास हो गया थे तो आपके अंसर जो था weन के लिए सफी तक यह हमारे पथे level जा सबए अब अगर खाते हैं या अपके पै Cam नंबर वन दिवाइद बाई 121 यह कुश्यन्स भी थोड़ा सा वेल से तो आप यह लेवल से अलगे लेकिन क्योंकि आप HCF LCM कर रहे हैं आप इसे कर सकते हैं यह मर पास क्वेश्चिन यह नंबर वन दिवाइद बाई 121 लीवस 37 अस रिमेंडर वाट विल बी दा रिमेंडर वन दे सेम नंबर इस डिवाइद बाई 11 अगर आपके पास कोई नंबर है एक्स सफोर्स को रहो एक्स नंबर जिसको आप 121 से डिवाइद कर रहे हैं उससे आपको जो रिमेंडर आ रहा है वो 37 अरह है रिमेंडर आप कहा रहो नहीं से रम 21 से नहीं करेंगे अम इस नंबर एक्स को 11 से करेंगे अब यह ध्यान रखेगा इस कोश्चन में सबसे चीवाइद यह है कि 121 इस अलसो डिवाइजिबल वा 11 तो अगर इसे शॉर्ट में आप देखें तो आप यह भी कह सकते हैं जो आपने युकलीड डिविजन लेमा में भी किया होगा एक नंबर है एक्स ठीक है सरिया जो युकलीड डिवाइजन लेमा में हम कहते थे ए उसको आप डिवाइड कर रहे हो 121 से कितने टाम डिवाइड हो रहा है मालूम नहीं इसन्लेंट एंड में डिवाइड कितना रहा है? 37 यह मरकास अब क्या कर सकती हो आप इसको ऐसे कर सकते हो कि ऑफट इसमें से आप 11 कम लेंगे तो आपके पास आएगा 11 Q Pलस 3 प्लस फूर तो इसका मतलब ये नंबर 11 से डिविजिबल है अगर रिमेंडर क्या आएगा फूर आएगा तो इसका जो आंसर था वो हमारा औप्षन हो गया फूर ये वाला तो ये कुशन नंबर 2 था अगर हम बात करें अगर हम बात करें कुशन नंबर 3 की ये मेरे पास question number 3 है ये एक easy question था तो मैं वही कहता हूँ जब आपके पाइजी questions आए तो उसको करते रही है तो आपको वह marks भी देगा और time भी save करेगा येस आपके पास क्या है decimal representation of a rational number cannot be ठीक है तो यहाँ पर आप क्या कह रहे हो कि decimal representation है और वो भी किसकी rational number की तो आपको पता है जो rational number होते हैं उसमें दो चीज़े होते हैं या तो होता है terminating या होता है ऐसे कह लिजे या ऐसे कह लिजे यानि कि non-terminating non-terminating and repeating ये मरे पास होता है तो जो decimal national number में या तो terminating होगा non-terminating भी होता है अगर हम एक के हैं और non-terminating repeating होता है लेकि non-terminating and non-repeating नहीं होता है तो D option है cannot be तो ये सिधर सिधर definition based question था तो इसका जो option है वो D है rational number का decimal number non-terminating non-repeating ये basically irrational का होता है irrational का तो ये तीन questions आपके होगा है अगर हम करें question number four ये है हमारे पास देखिए ये question भी एक थोड़ा सा मसल में एक चीज़ और होती है कि ज़रूरी नहीं हम सब को solve ही करें कुछ questions होते हैं जो हम solve करते हैं कुछ questions जो हम ये भी कर सकते हैं जो हम check भी कर सकते हैं जैसे आप से कह रहा है कि एक्स की value बताओ solving for this तो what is x? वी get x ये मैं बस x की value पूछ रहा है दिखिए सर अब x की value 0 हो सकती है अब एक होज़ा है कि अगर मैं x को रख दूँ यहां जिरो रख दूँ मैं minus 1 रख दूँ मैं 1 रख दूँ यह प्लस minus 1 रख दूँ तो यहां x रखने से यहां X रखने से यहां X की value से भानी चाहिए बाँ खुद सूर सकते हो कि अगर मैं X की value zero रखो तो यहां अगर मैं zero रखो तो क्या X की value zero आएगी अब ध्यान रखे अगर नीचे सारा zero भी हो जाए तब भी नहीं हो सकता है यह problem है और हम जीरो रख भी देंगे तो वह गड़बड हो जाएगा तो अब हम चेक कर सकते हैं अगर मैं यहां रख तो क्या रख दूंग वन यहां पर रखती है आप यहां पर x की जगे 1 रखिए तो x की जगे 1 रखेंगे 2-1, 1 हो जाएगा और 1 upon 1 जो होगा वो भी 1 हो जाएगा फिर 2-1, फिर 1 हो जाएगा फिर 1 upon 1, 1 हो जाएगा फिर 2-1, 1 हो जाएगा फिर 1 upon 1, 1 हो जाएगा फिर 2-1, 1 हो जाएगा फिर 1 upon 1, 1 हो जाएगा तो x की value कित x की जएगे तो उसकी value minus 1 नहीं आएगी यूगि मैंने आप से क्या काया जब आप x रखेंगे तो जो value आप यहां रखेंगे वो ही value यहां आनी चाहिए तो minus 1 रखने से पूरे expression के value minus 1 अगर आप इसे solve करेंगे तो देखे solve करने से सिर्फ इसको ही solve करेंगे तो यह जाएगा 2 to the 4 minus 2x minus 1 upon 2 minus x यह उल्टा हो जाएगा 2 minus 2 minus x upon 4 minus 1 5 5 minus 2x 1 upon x is equals 2 तो कितना लेंगती होगा है तो इसे solve करने से अच्छा है कि आप जो है इसे check करने है यहां हमारा answer किस से आ रहा है C से आ रहा है Yes हमारे पास क्योश्चन है क्योश्चन नमबर 5 यह आप लोगों ने देखा होगा यह मारे पास है मारे पास क्या है यह हमें दिया है क्योश्चन A की पावर X is equals to B की पावर Y is equals to C की पावर Z तो होता क्या है जब इस तरह का क्योश्चन हमारे पास होता है तो हम इसको suppose कर देते हैं कि बही suppose करो यह के है अगर suppose करो यह के है तो A की वैल्यू आजाएगी K की पावर 1 अपॉन X B की वैल्यू आजाएगी K की पावर 1 अपॉन Y C की वैल्यू आजाएगी K की पावर 1 अपॉन Z ठीक है जर दूसरा हमें क्या दिया हुए हमें दिया हुए यह A स्कुएर is equals to BC अब A की जगे यह रखिए B की जगे यह रखिए C की जगे यह रखिए तो आप क्या रखोगे A की जगे रखिएंगे K की पावर 1 अपॉन X उसका स्कुएर B की जगे रखिएंगे K की पावर 1 अपॉन Y C की जगे रखिएंगे K की पावर 1 अपॉन Z अब क्या हो जाएगा यह हो जाएगा K की पावर 2 अपॉन X और यह power add हो जाए है तो sir क्या हो गया हमें चाहिए जो इसमें question में जो हमें value चाहिए वो z की चाहिए तो z को एक तरफ रखो बागी सब तो आपके पास क्या होगा दोनों k की power है तो 2 upon x is equals to 1 upon y plus 1 upon z 1 upon y को इधर लाओ तो 2 upon x minus 1 upon y is equals to 1 upon तो नीचे क्या आएगा सर एक्स वाई इधर क्या आएगा सर 2y minus x is equals to जब आप इसको reciprocal करेंगे तो z is equals to xy upon 2y minus x xy upon 2y minus x यह राशे हो एक्स y minus 2y minus तो इस तरह से आपको कॉस्चन सटब करने हैं तो यह मारे पास five questions हो गए यह देखी सर अगर इस question की मैं बात करूं question number six की question number six की अगर मैं बात करूं वहिदा grand daughter is about as many as days as her son in weeks and her granddaughter is as many months as she is in years her granddaughter, her son and Vajda together are 20 years old die of Vajda in years मैं भी इसको skip कर रहा हूं इसको बाद में करेंगे हैं ठीक है सर हमारे पास क्या होगा सर यह लेकर है एक कुश्चन हमें दिया है यह कुश्चन हमें दिया है आप से गया कर रहा है कुश्चन में कुभी टू एक्स प्लस वाई अब यह कुश्चन आपने टैंथ में दो देखा ली है तो इसमें प्रॉब्लम यही है कि इसका अब इतने समझेंगे इतने time over हो चुपा हुगा फ़िए मैं कोश्चिश कर रहा हूँ कि आपको ऐसे ही समझा दू कि बहुद्धर एक्स आपका less than zero लैस धर का मतलब नेगेटिव ठीक है अगर X less than 0 है तो less than 0 का मतलब negative है तो यह negative हो जाएगा 2X और 2X इधर चला जाएगा तो positive हो जाएगा तो Y जो होगा less than equal to 6 plus something होगा तो इसका मतलब Y जो होगा वो 6 में add ही होना है माइनस नहीं होना है तो इसका मतलब 6 से बढ़ा ही होना है six भी नहीं होना है क्योंकि अगर यह 0 हो जाता तो फिर Y is equals to six हो जाता तो six नहीं होगा six से बढ़ा होगा तो इसका मतलब six से छोटा ही होगा मतलब symbol यहीं लगना है why is less than six तो इसका option यह होगा समझ रहे हैं आप बारत से समझ लेज़े क्योंकि यह आपके वेस्तम इसको graph से भी कर सकते हैं लेकिन यह आपके level का नहीं मैं सोच रहूं कि आपके level से ही समझाओ आप कह रहे हैं x less than 0 less than 0 आप नेगेटिव आप सीधा सीधा सा minus कुछ भी ले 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 जालिए तो यहां रखेंगे 2 में तो 2 into minus 1 plus y less than equals to तो यह minus 2 इधर चला जाएगा तो y क्या हो जाएगा less than equals to 8 हो जाएगा क्योंकि आप x को 0 नहीं रख सकते यहां पर x 0 से छोटा है equal भी नहीं है तो जब 0 नहीं रख सकते तो यह 0 नहीं होगा अगर यह 0 नहीं होगा तो y कभी 6 नहीं होगा तो इसका मदलब y 6 है हमेशा चोटा ही होगा तो अंसर कौंसा है बी यह बास बट यह वोई question है जो आपको घुमाएंगे ठीक है sir तो हो सकता है आप इनको exams के परिशन में समझ भी न पाएं तो मैं हमेशा कहता हूँ कि चार्च यह question अगर ऐसे आते हैं तो उन्हें आप skip कर सकते हैं आप कुछ question आप समझ भी आएंगे देखे थे जैसे यह question दिया हुए question number 8 आप आराम से समझ सकते हैं यह बस है taxi driver charges rupees 10.50 per km flat rate in addition to rupees 20 ठीक है यह में दिया भाए अजे it is not a joy यह में दिया भाए है अजे has no more than rupees to 20 to spend on right without an accident budget अजे can travel तो आप के पास आप के पास क्या है आप से करा अजे can travel यह मार पास है अब आपको questions बिल्कुल simple सा है कि आपने linear questions आपने question करें taxi driver charges rupees rupees 10.50 per km और 20 रुपे वो extra charge करता है तो आप से कह रहा है अजे के पास सिफ 220 रुपीज है तो अगर अजे के पास 220 रुपीज है उसमें से 20 रुपे वो extra ले रहा है तो आपके पास पच्छे 200 रुपे तो 200 रुपे में आपको travel करना है और आपकी जो वो है पर km जो rate है वो 10.50 है तो अगर 200 रुपे में आप 10.50 के हिसाब से कितने km जा सकते हैं तो आप 10 से इसको divide कर दीजे ठीक है सर तो अगर 20 होता तो 200 हो जाता बट यह 20 नहीं है ठीक है 10.5 है तो तकरीबर 19 किलोमेटर आप जा सकते हैं पूरे 20 किलोमेटर नहीं अब option देख लिए less than 20 किलोमेटर less than or equals to 20 तो equal to 20 भी नहीं जा सकते हैं exactly 20 भी नहीं जा सकते हैं greater than तो तीनों option नहीं है तो कौन सा option है less than or तो ऐसे questions होते हैं जो सीधा सीधा जो है आपके topic wise होते हैं तो आप कर सकते हैं आराम से yes one more question बट यह थोड़ा सा अगर हम जामिया के पिछले साल के paper से compare करें तो यह थोड़ा सा extra था मैंने 11th का paper solve करके जामिया का डाला हुआ है मैं इसके question आप चेक कर सकते हैं अब एक question यह था हमारे पास यह भी बहुत अच्छा सा खुशूस सा question था the condition which must be satisfied by the coefficients of the polynomial fx यह हमारे पास polynomial है यह हमारे पास polynomial है ठीक है when the sum of its two zeros is zero condition एक यह है आपको हमेशा question में से information लेने के दिया कैस two zero is zero sum of sum दिया रहा the sum of two zeros मतलब अगर मैं आप से यह कहूँ कि अब जरा आप यहां से देखे अगर यह आपके पास polynomial है तो आपको पता है alpha plus beta plus gamma ठीक है minus b by a होता है यहां पे minus p है तो minus of minus p यानि कि p हो जाएगा और alpha beta और beta gamma और alpha gamma वो मरपस c अपॉने होता है वो q हो जाएगा और alpha beta gamma minus d अपॉने तो है तो वो minus r है तो प्लस r हो जाएगा तो यह मरपस तीन condition है अच्छा हमसे कह क्या रहा है कि दो sum जो है alpha plus beta वो zero है sum of two zeros तो इसको आप zero कर सकते हैं अगर आप इसको zero करेंगे तो इसका मतलब gamma is equals to p हो जाएगा तो पहली condition तो यह आगई कि gamma is equals to p अच्छा अगर हम यहाँ से ले यह मरपस गामा है इसमें से तो हम क्या कर रहे हैं कि alpha beta यहाँ से gamma common तो यह हो जाएगा alpha plus beta gamma is equals to q तो alpha plus beta कितना होगा जीरो यह मैं दिया हो है तो इसको zero into gamma करेंगे तो alpha beta plus zero is equals to q तो यहां से आपके पास आजाएगा کہ alpha beta is equals to q तो gamma आगिया p और alpha beta आगिया q अब आपको मालुम है alpha beta is equals to r तो alpha beta की value रख़े है alpha beta की value कितनी है? q और gamma की value रख़े gamma की value कितनी है? p और इन त q is equals to r देखिए ज़रा कहीं है क्या P Q is equals to D option एक question और देखिए ज़रा आराम से इस questions को आप practice करिएगा ठीक है यह देखिए question और देखिए आप से क्या कह रहा है यह मेरे पास question है if one of the zeros of the polynomial is reciprocal the other भाई हमारे पास यह दिया है polynomial x square a square plus 9 x square plus 13 x plus 6 a तो इसमें क्योंकि power 2 है तो 2 zero होंगे alpha और beta आप से क्या कह रहा है one zero is reciprocal of the other तो इसका मतलब alpha is equals to one upon beta तो इसका मतलब alpha beta is equals to one लेकिन alpha beta जो होता है वो होता है c upon a तो c upon a is equals to one और c जो हमारे पास है वो है 6 a और a है a square plus 9 तो इसका मतलब 6 a upon a square plus 9 is equals to one तो इसे यहां ले जाओ a square plus 9 is equals to 6 a तो इसको इधर लिए यह x square minus 6 a plus 9 is equals to 0 अब अगर आपको नज़र आ रहा होगा तो यह a minus 3 का whole square है तो इसका मतलब a is equals to 3 तो कहीं option है a is equals to 3 तो यह हमारे पास questions है तो यह 10 questions थे आप इनको दुबारा से repeat करकर के देख सकते हैं questions कैसे solve हैं इंशाला एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें सारे questions होंगे